हेलो दोस्तों, welcome to my channel Horizon Classes. So दोस्तों, आज से हम B.Com 1st Sem के SEP classes start करने जा रहे हैं दोस्तों, और आज हम नया सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे दोस्तों, Financial Accounting. Financial Accounting आपको फर्स्ट सब्जेक्ट रहेगा और ये सब्जेक्ट आपको कंबाइन है। फर्स्ट चैप्टर आपको यहाँ पर थ्योरेटिकल है और चार चैप्टर आपको प्रॉब्लमेटिक रहेंगे दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम फर्स्ट चैप्टर देखेंगे दोस्तों। पहले चैप्टर देखने से पहले मैं आपको ये बता दूं, ये हमारी क्लासेस पर्टिकुलरली होने वाली है Gulbarga University Kalaburagi वालों के लिए दोस्तों। सो जो भी बच्चे Gulbarga University से देख रहे हैं उनके लिए हमारी ये वीडियोस होती जाएंगी दोस्तों। दूसरे यूनिवर्सिटीज के भी मैं क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूं, मेरे चैनल पे जाकर देख लीजिए, आपको दूसरे यूनिवर्सिटी के भी क्लासेस मिल जाएंगे दोस्तों। लेकिन ये कोर्स हमारा Gulbarga University के लिए Financial Accounting के क्लासेस हम स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों। Financial Accounting का फर्स्ट चैप्टर है introduction टू accounting या तो फिर introduction. Introduction चैप्टर आपको फर्स्ट चैप्टर है। ये चैप्टर आपको थ्योरेटिकल चैप्टर रहेगा दोस्तों। इसमें short answers and long answers आपको थियरी रिलेटेड ही पूछे जाएंगे दोस्तों। और फर्स्ट चैप्टर में हम बड़े ही दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आज के इस वीडियो में कवर करेंगे दोस्तों। टॉपिक्स के नाम होंगे meaning of accounting and scope of accounting. दो बड़े टॉपिक्स आज के इस वीडियो में कवर करेंगे और हमारे वीडियो की समाप्ति करेंगे दोस्तों। सो चलिए दोस्तों, हमारे वीडियो की हम शुरुआत करते हैं।
तो दोस्तों चलिए हम पहले हम accounting के मीनिंग से शुरुआत करेंगे, उसके बाद हम Scope क्या होता है ये accounting का मीनिंग समझ लेने के बाद Scope of accounting समझेंगे दोस्तों। फर्स्ट accounting के मीनिंग की तरफ आते हैं दोस्तों। मैं आपको पहले सिंपल टर्म्स में समझा देता हूं accounting क्या होता है। Accounting का मतलब दोस्तों, अब कंपनी में क्या होता है, कंपनी में कितना एक्सपेंसेस हो रहा है और एक्सपेंसेस किस चीज के लिए हो रहा है वो सारा रिकॉर्ड करना, और इनकम्स जो भी होता है इनकम्स रिकॉर्ड करना, कंपनी को कितना लॉस हो रहा है, कंपनी को कितना प्रॉफिट हो रहा है, कंपनी के पास कितने एसेट्स है, कंपनी के पास कितने लायबिलिटीज है, ये सारा रिकॉर्ड किया जाता है हमारे accounting सिस्टम में। इसे ही हम दोस्तों हम accounting कहते हैं। ये तो हमने सिंपल टर्म्स में accounting का मीनिंग समझ लिया दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, हम एक मीनिंग के हिसाब से accounting का मीनिंग समझते हैं दोस्तों। सो आपके स्क्रीन के ऊपर मीनिंग दिख रहा होगा, accounting is a process of identifying financial transaction. Accounting क्या है दोस्तों, ये एक प्रोसेस है। प्रोसेस का मतलब एक प्रक्रिया है, यानी एक स्टेजेस आते हैं accounting में, जिसमें फर्स्ट स्टेज है आइडेंटिफाइंग फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। जितने भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन आपके कंपनी में होते हैं, या तो फिर एक्सपेंसेस होने दो या तो फिर इनकम हो, पहले आइडेंटिफाई करना, उसको पहले खोजना, पहले आइडेंटिफाई करना कि हमारा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है। उसके बाद measuring them in monetary terms, और मेजर करना कि कितने मॉनेटरी टर्म्स में है, कितने पैसों में है, कितने रुपीस में वो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है, सेकेंड चीज मेजर करना। उसके बाद दोस्तों And recording, classifying, summarizing, analyzing, interpreting them and communicating the results to the users. उसके बाद नेक्स्ट स्टेज होता है दोस्तों रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग का मतलब आप जितने भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है वो हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड करना, या तो फिर लेजर में, जनरल में रिकॉर्ड करना। उसके बाद क्लासिफाइंग। क्लासिफाइंग यानी जो भी आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स में आपने रिकॉर्ड कर दिया, आप उसको क्लासिफाई करो कि एक सेपरेट अकाउंट्स बनाते जाते हैं, जैसे कि ये एसेट्स अकाउंट में आएगा, या तो फिर एक पर्टिकुलर सैलरीज अकाउंट में आएगा, वेजेस अकाउंट्स में आएगा, या तो फिर एसेट्स अकाउंट में आएगा। ये यहाँ पर आप क्लासिफाई करते हो। उसके बाद समराइज यानी समराइजिंग यानी इसमें और डिटेल आप क्लासिफाई करते हो, डिटेल समराइज करते हो, यानी आपके ट्रायल बैलेंस में रिकॉर्ड करना, बैलेंस शीट में रिकॉर्ड, ये इस स्टेज में होता है दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट स्टेज है एनालाइज। एनालाइज यानी आप जितने आपने सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन आपने रिकॉर्ड कर लिया, अब यहाँ पर आप एनालाइज करते हो कि कंपनी प्रॉफिट कमा रही है या तो फिर कंपनी लॉस में चल रही हो, आप यहां पर एनालाइज करते हो इस accounting स्टेज में। उसके बाद इंटरप्रिटेटिंग यानी इंटरप्रिटेटिंग में आप रिव्यू देते हो कि हमारी कंपनी प्रॉफिट कमा रही है या तो फिर लॉस कमा रही हो, आप यहां पर फाइनेंशियल फाइनल कंक्लूजन यहां पर देते हो दोस्तों। And communicating the results to the users, जो accounting के यूजर्स होते हैं, यूजर्स कौन होते हैं? मैनेजमेंट होता है, आपके स्टेक होल्डर्स होते हैं, शेयर होल्डर्स होते हैं, गवर्नमेंट होते हैं, जिनको भी accounting का यूजर्स है जो यूज करना चाहते हैं उनके साथ कम्युनिकेटिंग करता है हमारा accounting. ये हमारा डिटेल मीनिंग हो गया दोस्तों accounting का। Accounting का सिंपल टर्म्स क्या होते हैं कि जितने भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होते हैं पहले आइडेंटिफाई करना, उसके बाद मेजर करना कि वो मॉनेटरी टर्म्स में कितना है, रिकॉर्ड करना, क्लासिफाई करना, समराइज करना, एनालाइज करना एंड इंटरप्रिटेट करना, और लास्ट में जो भी फाइनल यूजर्स है उनके साथ हम कम्युनिकेट करना कि हमारे accounting का प्रॉफिट चल रहा है या तो फिर लॉस चल रहा है कंपनी का, ये सारी चीजें हमारी accounting में आती है दोस्तों। सिंपल टर्म्स में accounting यानी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, वो सिंपल टर्म्स में हमारा accounting का मीनिंग यही है दोस्तों। अगर आपको डिटेल में टू मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन पूछा जाए तो अब इतना मार्क्स, इतना आंसर लिखेंगे तो आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे दोस्तों। I hope आपको accounting का मीनिंग समझने आ गया होगा दोस्तों। हम स्टेप बाय स्टेप जाएंगे दोस्तों, हम गड़बड़ी नहीं करेंगे, क्योंकि आप पीयूसी से डायरेक्ट डिग्री में आ रहे हो तो एक छोटे बच्चे को जैसा पढ़ाते हैं वैसे मैं आपको पढ़ाता जाऊंगा दोस्तों। Accounting, accounting बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट है, अगर अच्छे से समझेंगे तो बहुत ही डिटेल तक आप समझ पाओगे दोस्तों। ये हो गया दोस्तों हमारे accounting का मीनिंग। अब बढ़ते हैं हमारे Scope of Accounting की तरफ।
तो दोस्तों अब बढ़ते हैं हमारे सेकंड टॉपिक की तरफ। सेकंड टॉपिक है दोस्तों scope of accounting. Scope of accounting का मतलब दोस्तों accounting की बाउंड्रीज कहां कहां तक है, accounting के रेंज कहां कहां तक है, वो आप Scope of Accounting में समझते हो दोस्तों। टोटल एट पॉइंट्स मैं आपको समझाऊंगा दोस्तों, वन बाय वन हम डिटेल समझेंगे।
फर्स्ट है Financial accounting. फर्स्ट Scope आता है दोस्तों Financial Accounting. जितने भी आपके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होते हो, चाहे वो एक्सपेंसेस रिलेटेड चाहे वो इनकम रिलेटेड, सारे आप Financial Accounting में रिकॉर्ड करते हो दोस्तों, जैसे जर्नल्स में या तो फिर लेजर्स में, ट्रायल बैलेंस में या तो फिर बैलेंस शीट में, ये सारे ट्रांजैक्शन आप Financial Accounting में रिकॉर्ड करते हो दोस्तों। और Financial Accounting में जो आपके स्टेक होल्डर्स होते हैं वो सारों को एक्यूरेट एंड रिलायबल इंफॉर्मेशन मिल जाता है दोस्तों। सेकेंड Scope है दोस्तों मैनेजरियल Accounting, जिसे मैनेजमेंट Accounting भी कहते हैं दोस्तों। मैनेजमेंट Accounting का ये काम होता है कि Financial Accounting का इस्तेमाल करते हुए मैनेजमेंट टीम जो होती है उसका इस्तेमाल करते हुए सारे इंपॉर्टेंट डिसीजंस कंपनी में लेती है। इंपॉर्टेंट डिसीजंस का मतलब दोस्तों, आप जैसे कंपनी को कौन सा भी प्रोजेक्ट लेना है कि प्रोजेक्ट में कितना कॉस्ट लगेगा एनालाइज करना, कि उसमें बजट कितना लगेगा, कौन कैसा परफॉर्मेंस कर रहा है, फ्यूचर के बारे में एनालाइज करना, ये सारे चीजें मैनेजमेंट Accounting करती है। मैनेजमेंट Accounting का मेन काम होता है कि अपने अच्छे से अच्छे डिसीजंस लेना कंपनी के रिलेटेड, अकाउंट्स के रिलेटेड बोल के मैनेजमेंट Accounting करता है दोस्तों। उसके बाद थर्ड Scope है कॉस्ट Accounting. कॉस्ट Accounting भी एक ब्रांच है दोस्तों Accounting का, जो क्या करता है आपकी कंपनी में जितना भी कॉस्ट लग रहा है, वो चाहे छोटे से छोटा रहने दे, बड़े से बड़ा रहने दे, जितना भी कॉस्ट लग रहा है उन सबको एनालाइज करता है, उन सबको डिटेल स्टडी करता है। मेन पर्पस होता है, मेन एम होता है कि कॉस्ट Accounting का सारों को एनालाइज करना और कम से कम एक्सपेंसेस हो हमारी कंपनी में और मैक्सिमम टू मैक्सिमम प्रॉफिट हो हमारी कंपनी में बोल के मेन पर्पस होता है कॉस्ट Accounting का दोस्तों। उसके बाद दोस्तों फोर्थ Scope है ऑडिटिंग। ऑडिटिंग में क्या होता है दोस्तों, आप जैसे आपने सारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स बना लिए, Financial Accounting बना ली, कॉस्ट Accounting बना ली, मैनेजमेंट Accounting बना ली, वो सारों को रीचेक करता है आपका ऑडिटिंग। एक ऑडिटर होता है, ऑडिटर क्या करता है, ऑडिटर को आप अपॉइंट करते हो एक कंपनी वाले, कंप्यूटर ऑडिटर क्या करता है, सारे अकाउंट्स को वेरीफाई करता है और ये कहता है कि आपके अकाउंट्स सही है या नहीं। मेन पर्पस होता है कि ये देखना है कि आपके अकाउंट्स एक्यूरेट है या नहीं, ये देखने के लिए अगर आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स एक्यूरेट है तो आपके स्टेक होल्डर्स को भी रिलैक्सेशन मिल जाएगा और शेयर होल्डर्स आपकी कंपनी में ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हमारा फिफ्थ Scope है टैक्सेशन। अब जैसे कंपनी प्रॉफिट कमा रही है तो कंपनी को टैक्स भी पे करना होता है। सो टैक्स रिलेटेड सारे प्लानिंग करना, टैक्स की प्रिपरेशन करना और सारे टैक्स के बारे में समझने का काम आप टैक्स Accounting में करते हो दोस्तों। टैक्स Accounting मेन बिजनेसेस को हेल्प करता है टैक्स पे करने में और अपने टैक्स लायबिलिटी पूरी करने में दोस्तों। उसके बाद हमारा सिक्स्थ है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी एक तरह का आपका पार्ट है Accounting का, जिसमें आपके कंपनी के जो फाइनेंस होते हैं, फाइनेंस यानी पैसे के रिलेटेड प्लानिंग करते हैं कि हम कौन से बिजनेस में या तो फिर कौन से प्रोजेक्ट में अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमारी कंपनी को ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा बोल के ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट में करा जाता है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट के आपके कंपनी के फाइनेंस को अच्छे से अच्छा मैनेजमेंट करना, अच्छे से अच्छा इन्वेस्टमेंट करना कि हमारी कंपनी की वैल्यू बढ़ जाए बोल के वो सारा आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट में सोचते हो दोस्तों। उसके बाद दोस्तों सेवंथ हमारा स्कोप है गवर्नमेंट accounting. सिर्फ बिजनेस ही नहीं, गवर्नमेंट भी अपने अकाउंट्स बनाती है। जैसे गवर्नमेंट के एंटाइटीज होते हैं, गवर्नमेंट के एजेंसीज होते हैं, वो सारों को अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने होते हैं दोस्तों। अब जैसे पब्लिक का पैसा गवर्नमेंट को मिलता है, सो गवर्नमेंट उस पैसे का कैसे इस्तेमाल कर रही है, कहां पर इस्तेमाल कर रही है, सारा बताना होता है पब्लिक को। ये आप कैसे बताएंगे? ये आप बताएंगे अकाउंट्स के थ्रू दोस्तों। सो गवर्नमेंट भी अपने सेपरेट बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाती है दोस्तों। उसके बाद लास्ट हमारा स्कोप है नॉन प्रॉफिट accounting. जितने भी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस रहते हैं, एनजीओस होते हैं, ओल्ड एज होम्स होते हैं, उन्हें क्या मिलता है? उन्हें डोनेशंस मिलते हैं। उन्हें क्या मिलता है? उन्हें फंड्स मिलते हैं। सो उस फंड्स का, उस डोनेशंस का आप कैसे इस्तेमाल कर रहे हो, एनजीओस कैसे इस्तेमाल कर रही है, सो वो सही तरीके से अपने टारगेट्स तक पहुंच रही है नहीं, सही तरीके से अपने मिशंस पूरे कर रही है नहीं, ये बताना होता है पब्लिक को दोस्तों। सो वो भी क्या करते हैं, अपने अकाउंट्स मेंटेन करते हैं। अकाउंट्स में ये बनाते, ये बताते हैं कि उन्हें डोनेशंस कहां से मिल रहे हैं और वो, वो डोनेशंस कहां यूज कर रहे हैं, ये सारा वो, वो नॉन प्रॉफिट accounting में बनाते हैं दोस्तों। सो दोस्तों ये थे हमारे सारे एट स्कोप्स दोस्तों, यानी हमारे स्कोप यानी accounting की रीच कहां कहां तक है, रेंज कहां कहां तक है, हमने ये एट स्कोप में समझ लिए हैं दोस्तों। I hope आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। सो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो दोस्तों। आप लोग जैसे जानते ही हो मैं Financial Accounting के क्लासेस स्टार्ट कर दिया था दोस्तों, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर आपको एक ही जगह पर इस सब्जेक्ट की सारी क्लासेस मिल जाएंगी दोस्तों। सो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा दोस्तों, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए एंड हमारे टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कर लीजिए दोस्तों, जिसमें आपको जो भी अपडेट्स आते हैं वो आपको मिलते जाएंगे। अगर हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों। Thank you so much, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।